Everyone, welcome back to Fashioneet TV. मेरी एक और रिएक्शन वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो यदि आप फर्स्ट टाइम आ रहे हो मेरे चैनल पर, प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज की रिएक्शन वीडियो होने वाली है shivi पर। जी हाँ, कल जो सपना के भाई ने रिकॉर्डिंग डाली थी वो तो आपने देख ली होगी, सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा viral हुई थी, जिसे बाद में उसे डिलीट भी कर दिया था और उसने कहा कि मैंने तो वो वीडियो डाल दी थी लेकिन सपना ने उसे डिलीट करवा दिया। अब कुछ लोगों का ये कहना है कि जब उसका भाई वो रिकॉर्डिंग कर रहा था तो पीछे बेड में जो मिरर लगा हुआ है उसमें सामने सपना दिखाई दे रही है, वो कह रही है कि अच्छे से बोल रहा है तू। तो ये बात फिर shivi ने आज जो व्लॉग बनाया है उसमें भी दिखाया है, उनके सब्सक्राइबर ने वो वीडियो भेजी है उनके पास और उसने वो क्लिप लगा रखी है जिसमें shivi ने ये दावा किया है कि वो झूठ बोल रही है कि उसके भाई ने उसे नहीं बताया, सपना के कहने से ही उसके भाई ने जो ये वीडियो है वो सोशल मीडिया पर डाली है। सपना और उसके भाई मिले हुए हैं और उसने बहुत सारे आरोप भी लगाए हैं। वो चीज़ें तो देखो क्लियर नहीं की कि दोस्ती कैसे टूटी, लेकिन हाँ पीछे का बखान काफ़ी गाया है। shivi का कहना है कि मैंने आज तक जो किया था वो सपना के कहने से किया था, वो रो धोकर सिंपैथी गेन करती है, वो नहीं चाहती कि उनकी जो वीडियो है वो कोई और डाले, ऐसा बहुत सारे आरोप लगाए। और यहाँ तक कि उसने जो टाइटल लिखा है कर्म कांड के चलते ग्वालियर से गई है। जी हाँ, ये कर्म कांड का क्या मतलब बनता है। चलो shivi ने तो कह दिया है कि मैंने लीगल एक्शन ले लिया है, मैं कुछ भी सोशल मीडिया पर कहना पसंद नहीं करूँगी, मुझे कोई भी सोशल मीडिया पर व्यू नहीं चाहिए, तो आप रखो वो व्यू। मुझे तो जो लीगल एक्शन लेना था मैंने पुलिस में जाकर अपनी गवाही दे दी है, बयान दे दिए हैं और जो मुझे प्रूफ देने थे वो दे दिए हैं। क्योंकि आप सोच सकते हो कि किसी की ऑडियो को देखो बिना उसकी परमिशन के सोशल मीडिया पर डालना ये क्राइम होता है, ये shivi ने किया है। तो इसके चलते उसको एक अधिकार मिल गया है सपना और उसके भाई के खिलाफ ये केस करने का कि उसने लीगल एक्शन ले लिया है कि हमारी ऐसे ऐसे ऑडियो को एडिट करके डाला गया है। उसका कहना है कि इसको एडिट किया गया है, तो एडिट का क्या मतलब होता है, उसमें साफ साफ पूछ रहे हैं, बोल रहे हैं उसके ससुर की आप आ, कौन सपना बेटा हो क्या, मैं shivi के फादर बोल रहे हैं। ऐसे बहुत सारी मुझे कहीं से भी एडिटिंग नहीं लगी। एक चीज़ तो है, चाहे एडिटिंग ही हो, माफ़ी तो वो मांग रहे हैं, किस चीज़ की माफ़ी मांग रहे हैं? यदि आपने कुछ गलत नहीं किया तो आपके ससुर को क्यों हाथ पांव जोड़ने पड़ रहे हैं सपना के आगे, क्योंकि वो जानते हैं कि आप लोग गलत हो। और shivi ने ऐसा कुछ भी नहीं बताया कि ये प्रूफ मैं बाद में दिखाऊंगी, मेरे पास प्रूफ है। उसके भाई ने तो रिकॉर्डिंग दिखाई है ना, आपके पास असली रिकॉर्डिंग है तो आप दिखा दो, वरना आप क्यों कह रहे हो कि सपना गलत है। दूसरा, कर्म कांड का मतलब होता है उसके करेक्टर पर उंगली उठाना। एक लड़की का करेक्टर सबसे बड़ी चीज़ होती है और आप उसके करेक्टर पर उंगली उठा रहे हो तो यहाँ सपना भी पुलिस के पास जा सकती है।
जो shivi ने किया है वो काम सपना भी कर सकती है, क्योंकि सोशल मीडिया पर किसी लड़की के लिए ऐसा बोलना सही नहीं है। क्या आपके पास प्रूफ है इस चीज़ का कि आप सपना को क्या बोल रहे हो, किस कर्मकांड के चलते? हाँ, हुए थे कोई सिक्योरिटी इश्यू या बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हो रही है, क्योंकि उसके ही परिवार के तो लोग उसका साथ नहीं दे रहे, जिसका फ़ायदा ऐसे लोग उठा रहे हैं। shivi ने बताया कि हाँ, जब राजवीर भैया की डेथ हुई थी ना, तो उस टाइम पे मैं तो उनके परिवार को जानती नहीं थी, तो उन्होंने ही मुझे कहा था कि ऐसे ऐसे ये स्क्रीनशॉट लो और वो जो रिकॉर्ड जो मतलब रीज़न बताया है कि सपना की अपने मायके वालों से क्यों नहीं बनती थी, क्योंकि उस टाइम पे उसके भाई ने राजवीर की डेथ की वीडियो डाल दी थी जो सपना को अपने चैनल पे डालनी थी व्यू के लिए। उसका कहना है कि सपना सब कुछ व्यू के लिए करती है और अपने भाई से इसलिए उसने झगड़ा किया था। और जो बर्थडे वाला वीडियो था उसे डालने के लिए मुझे सपना ने ही कहा था, वरना मैं तो उसके परिवार को जानती तक नहीं थी, मैं कहाँ से लेकर आती वो वीडियो, वो स्क्रीनशॉट। तो यहाँ पर मुझे सपना ने कहा था कि तुम ऐसे ऐसे करके थंबनेल लगाओ, ऐसे टाइटल डालो और फिर इसको ना सोशल मीडिया पर डाल दो, उन लोगों को पता चलना चाहिए। shivi ने बताया कि मैंने तो मना किया था सपना को कि ऐसा हमें नहीं करना चाहिए, वो तुम्हारी मम्मी है, लेकिन सपना ने कहा कि वो गलत कर रहे हैं तो उन्हें पता होना चाहिए। तो ये बात अब सीधे सीधे सपना पर आती है कि सपना ने ही वो सब करवाया है shivi से। दूसरा, उसने बहुत सारे और भी आरोप लगाए हैं कि ग्वालियर के अंदर सारे पड़ोसी थे ना, वो सपना से तंग हो गए थे, इसलिए ग्वालियर छोड़ के गई है, इतने कांड करे बैठी है, उसका ये कहना था। उसने कहा कि मैंने हर कदम पर अपनी बहन समझ के उसका साथ दिया। जिस टाइम पे सपना बीमार हो जाती थी उस टाइम पे वो मुझे कॉल करती थी कि मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, यहाँ से उनके घर तक जाना, उसे हॉस्पिटल में दवाई दिलाना, फिर उसको वापस घर छोड़ना, ये सारे काम मैं करती थी। जो आज भाई बने घूम रहे हैं यूट्यूब पर, तो उनको पूछो कि उस टाइम पे वो अपनी बहन के साथ क्यों नहीं थे जिस टाइम पे मैं थी। दोनों के जाने के बाद मेरे परिवार ने उसे अपनी बेटी माना और उसने मेरे साथ ऐसा किया। अब क्या किया ये नहीं बताया, ये जो पुरानी बातें थी उनको ही वो मतलब गीत गाई जा रही थी। तो ये बताओ कि उसने रियल का जो अब क्या बात हुई है वो एक बार भी नहीं बताई। क्यों उसके ससुर ने फ़ोन किया, क्यों उसके पति ने सपना को गाली दी, ऐसा अब क्या हुआ, अब जलन किसको किससे हुई। दूसरा रही बात बर्थडे की, तो उसने कहा कि आ, मैं मेरा कोई इंटेंशन ऐसा नहीं था, मुझे हज़ारों गालियाँ मिली थी, इसकी वजह से मुझे यूट्यूब पर इतनी ज़्यादा गालियाँ मिलती थी। मैं सपना से कहती भी थी कि मुझे ना ऐसे नहीं पसंद, सोशल मीडिया पर मेरे परिवार के ख़िलाफ़ ऐसे कुछ बोला जा रहा है, फिर भी मैंने अपनी दोस्ती के खातिर एक शब्द भी नहीं बोला। क्या मुझे उस टाइम पे फ़र्क नहीं पड़ता था, मेरे परिवार को इतनी ज़्यादा लोग गालियाँ देते थे। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें shivi ने भी कही है कि मेरे पास भी बहुत सारे प्रूफ हैं, यदि मैं प्रूफ प्रूफ खेलने लगी ना तो तुम्हारी भी धज्जियाँ उड़ जाएगी, ये जो सोशल मीडिया पे तुम इनकम कमा रहे हो ना ये सारी बंद हो जाएगी। उसने कहा कि मेरी रोजी रोटी है ना ये सोशल मीडिया से नहीं चलती, तुम्हारी चलती है, और मैंने जिस दिन सारे प्रूफ दिखा दिए ना उस दिन तुम देखना कि मतलब ये ना तुम्हारी जो दाना पानी आ रहा है ना वो सब बंद हो जाएगा। उसने कहा कि मुझे कोई शौक़ नहीं है सोशल मीडिया पर अपनी बात ऐसे रखने का, क्योंकि मुझे भी उसे मैटर नहीं है, मैंने लीगल एक्शन तो ले लिया है, अब सपना और जो उसके भाई के खिलाफ कार्रवाई करनी होगी वो पुलिस अपने आप कर देंगे। और कल को मेरे मेरे परिवार में किसी को भी कुछ भी हो जाता है ना, तो मैं अभी बता रही हूँ कि इसका जिम्मेदार सपना, सपना का भाई और उसके मायके वाले ही होंगे। अच्छा, एक चीज़ और जो उस टाइम पे लोग उठा रहे थे कि shivi को उसके सास ससुर पे तरस नहीं आता, वो सपना का साथ दे रही है, उसने एक बार भी जाकर हालचाल नहीं पूछा। तो यहाँ आज ये बात shivi ने खुद उठाई है कि आप सोच सकते हो कि उसके सास ससुर भी गलत हैं, सपना के अंशु भी गलत है और मैं भी गलत हूँ, सारे रिश्तेदार गलत हैं, बस एक सपना सही है, क्या ऐसा हो सकता है? उसने ये सवाल उठाया है कि आज तक जितने भी रिश्ते बने हैं सब गलत है, सिर्फ एक सपना सही है। तो ऐसा तो नहीं है ना कि एक इंसान सही होता जाए और बाकी सारे गलत हो जाएं। उस बूढ़े माँ बाप की क्या गलती थी? मतलब यहाँ पर सपना के सास ससुर का फेवर कर रही है अब सपना shivi। अब shivi है ना, लग रहा है कि सपना के सास ससुर को सपोर्ट कर रही है क्योंकि वो सपना के खिलाफ हो चुकी है। आपको क्या लगता है कि क्या यहाँ पर shivi ने जो आरोप सपना पर लगाए हैं वो सच है? क्या आप सेटिस्फाई हो shivi के जो मतलब लोग में उसने जो कुछ कहा है? क्योंकि मोस्टली लोगों का कमेंट यही है कि आप मतलब बहुत गिरी हुई लड़की हो, या फिर जो कमेंट कल हेट्स आ रहे थे वो ही shivi के पास आज भी आ रहे हैं। उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा कि आप किस तरह की वीडियो बना रहे हो, क्या प्रूफ दिखा रहे हो, क्योंकि जनता सब जानती है। ये हम भी मानते हैं कि आप कितना बेवकूफ़ बनाओगे, आपकी छोटी छोटी चीज़ वो कैप्चर करते हैं और वो आपको बता देते हैं कि आप कहाँ क्या कह रहे थे, क्या नहीं कह रहे थे। तो आप ऑडियंस को बेवकूफ़ नहीं बना सकते, क्योंकि ऑडियंस जानती है कि shivi गलत बोल रही है। बहुत सारी बातें ऐसी है जो उसने कहा प्रूफ के साथ दिखाऊंगी, लेकिन नहीं दिखा रही। क्यों नहीं दिखा रहे? जैसे आप कह रहे हो ना कि वो वीडियो क्यों डिलीट की उसके भाई ने, ऐसा दम है तो रखो, क्योंकि तब तक तो ये यूट्यूब पे फैल चुकी है, सबके पास वीडियो डाउनलोड हो चुकी है, तो आज उसको डिलीट करने का क्या मतलब, रखो उसको अपने पास। तो ऐसे ही हम आपको कह रहे हैं कि आपके पास कोई प्रूफ है तो डाल लो ना आप, फिर आप किसका वेट कर रहे हो? आपको लीगल एक्शन लेना है वो वहाँ लो, आप एक एक वीडियो बनाओ, उसमें सारे प्रूफ दिखा दो और बात ख़त्म। उसके बाद कोई कुछ आपको कहे तो वो प्रूफ अपने आप देख लेंगे जाकर। तो आप भी ना तो खेल खेल रहे हो। तो सपना ने तो अभी तक तो आपके बारे में कुछ कहा नहीं, बाकी देखो आपका कहना है, आपको लग रहा है कि मैंने दोस्ती निभाई है, सपना ने नहीं निभाई, तो हम सपना को बहुत पहले से जानते हैं, वो ऐसी लड़की बिल्कुल भी नहीं है। बाकी जब दुखों का पहाड़ टूटता है ना, चारों तरफ से ऐसे ही टूटता है, अपने भी पराये हो जाते हैं। तो आप तो फिर भी एक दोस्ती। आपका क्या कहना है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर देना।